हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार। उम्मीद है आप सभी अपनी उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2024 के लिए तैयारियों में व्यस्त होंगे और जी तोड़ मेहनत कर रहे होंगे। बच्चों, जैसे जैसे एग्ज़ाम की तिथि नज़दीक आती जा रही है, आपके साथ साथ हमारी भी चिंताएं आपके प्रति बढ़ती जा रही हैं। आपके नंबर अच्छे आएँ, अच्छा स्कोर करें, आप सिलेक्शन पाएँ, आपके नाम के साथ हमारा नाम भी जुड़ा है। इसके लिए हम दिन रात आपके साथ मेहनत कर रहे हैं। इसी मेहनत के साथ साथ हमने आपके लिए एक छोटा सा वीडियो बनाया है, ठीक है, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स पे, क्योंकि भैया उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा दी जाने वाली ये आपकी भर्ती है और बिल्कुल जाहिर सी बात है इसमें दो से तीन क्वेश्चन आपके जीएसजीके में उत्तर प्रदेश से भी पूछे जाएंगे। एक से आधा आपकी स्टेटिक हो सकते हैं, एक से आधा आपके करंट हो सकते हैं। तो चलिए फटाफट इन क्वेश्चंस पे अपनी नज़र डालते हैं और आपको इनको हम एक सरसरी निगाह से आपको समझाते हुए चलते हैं। बाद में इसका हम पीडीएफ जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के लिए पिन कर देंगे, आप उसको वहाँ से डाउनलोड करके आप बाद में पढ़ सकते हैं। सबसे पहला कह रहा है कि अंतर्देशीय मत्स्य पालन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान रहा है। अभी की जो लेटेस्ट अपडेट आ रही है उसमें वर्ल्ड में यानी कि पूरे विश्व में मत्स्य यानी कि मछली पालन में भारत का स्थान जो है वो प्रथम रहा है, ठीक है। और यह अवार्ड जो दिया गया भारत को, ये अहमदाबाद में 21 और 22 नवंबर को दिया गया था और 21-22 नवंबर को अहमदाबाद में क्या हुआ था, ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस हुआ था। ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस में ये पुरस्कार मत्स्य पालन के लिए उत्तर प्रदेश को दिया गया था। बच्चों, इसी क्वेश्चन के साथ साथ एक पॉइंट यहाँ पे और नोट करते चलेंगे कि जो विश्व मत्स्य पालन दिवस है वो 21 नवंबर को मनाया जाता है। बच्चों भूलना नहीं है, 21 नवंबर को आपको विश्व मत्स्य पालन दिवस मनाया जाता है। फिश प्रोडक्शन की अगर बात करें यानी कि मछली उत्पादन की, तो 2022 में ये 8.9 लाख मीट्रिक टन था, जो कि 2023 में बढ़कर 9.15 लाख मीट्रिक टन हो गया। यानी कि दिन प्रतिदिन क्या है, मछली के उत्पादन में बढ़ोतरी देखी जा रही है। अगर 2022 के डाटा पे हम नज़र डालें तो जो फिश के सीड्स का प्रोडक्शन था यानी कि मछली बीज का उत्पादन जो था वो 27,128 लाख मीट्रिक टन था और 2023 तक पहुंचते पहुंचते इसका उत्पादन 36,187 लाख मीट्रिक टन पहुंच गया। उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत वर्तमान में 21 योजनाएं चलाई जा रही हैं। टोटल अभी योजनाएं जो कितनी हैं वो 21 हैं।
दूसरी एक बहुत तगड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है अभी, वो हलाल सर्टिफिकेशन वाले उत्पाद पर बिक्री पर रोक लगा दिया गया है। यानी कि जो हलाल यानी कि जो कसाई खाने होते थे उसमें जो जानवरों को मार करके प्रोडक्ट्स बनाने के लिए उनकी चर्बी या उनके तेल या उनकी हड्डियों को इस्तेमाल किया जाता था, उस पर सर्टिफिकेट मिलने पर रोक लगा दिया गया है। साथ ही साथ उनके भंडारण, वितरण, बनाने और बिक्री, इन सभी पर क्या है, रोक लगा दी गई है। यानी कि भंडारण, वितरण, बिक्री सब पर रोक लगा दी गई है। साथ ही साथ चेन्नई हलाल इंडिया, दिल्ली की उलमा ए हिंद हलाल ट्रस्ट, मुंबई की हलाल काउंसिलिंग ऑफ इंडिया पर एफआईआर भी दर्ज किया गया है। हलाल सर्टिफिकेट ये मिलना शुरू हुआ था बच्चों 1974 से। पहले मांस से जुड़े उत्पादों के लिए ही दिया जाता था, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में कुछ कॉस्मेटिक सोप, ऑयल एटसेट्रा बनाने के लिए भी इसे दिया जाना शुरू कर दिया गया था। तीसरा जो न्यूज़ अभी निकल के आ रहा है वो क्या है कि अनपारा ई तापीय परियोजना के लिए मंजूरी दे दी गई है। अनपारा क्या है, ये आपका बिजली से समस्या से उत्तर प्रदेश में बिजली की समस्या निपटने के लिए राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड यानी कि U P R V U N L यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड ने 20 नवंबर 2023 को अनपरा ई तापीय परियोजना को मंजूरी दी है। यानी कि बिजली के प्रोडक्शन के लिए उनको अनुमति दे दी गई। कब मिली है? 20 नवंबर 2023 को। बच्चों सोनभद्र जिले के अनपरा में इसका पावर प्लांट लगाया गया है, जो कि क्या 1600 मेगावाट पावर प्लांट है। और इसी अनपरा, सोनभद्र जिले के अनपरा गांव में होने के कारण इसका नाम अनपरा ई तापीय परियोजना लिया गया है। बच्चों इसके निर्माण की जो लागत है वो लगभग 18,624 करोड़ रुपए माना जा रहा है। और ये जो बच्चों परियोजना है ये दो लोगों के जॉइंट वेंचर की वजह से हो रही है, यानी कि ये दो कंपनियां हैं जो आपस में मिलकर इस परियोजना को पूरी करेंगी। और ये दोनों कंपनियां जो है आपकी कौन सी है, UP R V U N L यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत वितरण उत्पादन निगम लिमिटेड, साथ ही N T P C, N T P C यानी कि national therm national thermal power corporation. Next news जो आपकी निकल के आ रही है, यूपी में सेफ सिटी परियोजना। सेफ सिटी परियोजना यानी कि बच्चियों और महिलाओं यानी कि लड़कियों और महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित ये परियोजना चलाई गई है। इसमें खास करके आपके गौतम बुद्ध नगर और दिल्ली के आसपास के सत्रह नगर निगम निगमों के प्रवेश।
एवं प्रवेश एवं निकास दोनों जगहों पर क्या है, यानी कि जो आपके सार्वजनिक स्थल हैं, नगर निगम है, इन सब जगहों पर 2500 सीसीटीवी कैमरा लगाए जा रहे हैं ताकि जो सरकारी, गैर सरकारी स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी आदि हैं, उनके बाहर होने वाली छेड़खानियाँ या जो आ, कोई भी आपराधिक घटनाएँ महिलाओं और बच्चियों के साथ जो हो रही उस पर नज़र रखी जा सके। उपद्रवियों के जम उपद्रवियों के जमावड़े व छेड़छाड़ से बचाव के लिए निजी कोचिंग्स पर भी नज़र रखी जाएगी और देर शाम तक जो कक्षाएँ चलती थी उस पर भी रोक लगा दी गई, क्योंकि देर से बच्चियों को घर पहुंचने में दिक्कत होती थी। उसको लेकर कई ढेर सारी घटनाएं अभी हाल ही में घटित हुई हैं, उनको देखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने क्या किया है, सेफ सिटी परियोजना को लागू किया है। उसके बाद बच्चों गायों की गणना के लिए यहाँ पे एक नया नियम निकाला गया है। उत्तर प्रदेश में बच्चों आप सभी को पता ही है कि आवारा पशुओं के अंतहीन समस्या, ये आवारा पशु जो हैं, जो छुट्टे जानवर खेतों पे फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, इनकी समस्या से निपटने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने जियो टैगिंग लागू करने का आदेश दिया है। यानी कि जो जानवर हैं उनके ऊपर एक टैग लगाया जाएगा जिससे ज़रिए उनके लोकेशन को ट्रैक किया जा सकता है। सबसे पहले तो सरकार ने इनकी गिनती करने का आदेश दिया है, फिर उसके लिए गिनती पूर्ण होने के बाद में उसकी आवास की व्यवस्था भी की जाएगी। सन 2019 में 20वीं पशुधन गणना हुई थी 2019 में, और अगली जो संभावित है वो 2024 में है। अगली खबर यह कि बच्चों हर बच्चे के लिए हर अधिकार, it means Uttar Pradesh सरकार ने 18 से 25 नवंबर 2023 तक एक अभियान चलाया था। इस अभियान में बच्चों को उनके सर्वांगीण विकास के लिए लैंगिक समानता, देखभाल व समर्थन पर केंद्रित ये अभियान चलाया गया था। यानी कि जो बाल संरक्षण है, यानी कि बच्चों की सुरक्षा के लिए उनको सुविधाओं, सम्मान और उनको समान अवसर आदि देने के लिए ये उनकी वकालत करता है। यानी कि जो अभियान चला गया था ये बच्चों के हित में उनके सर्वांगीण विकास के लिए सरकार ने चलाया था। ये 18 से 25 नवंबर 2023 तक चला था ताकि बच्चों को, छात्रों को समान अवसर मिल सके। और इस कार्यक्रम को आयोजन करने और उसको सफल बनाने में पावर एंजल व बाल संसद ने क्या है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। और यह अभियान सभी प्राथमिक, उच्च प्राथमिक और कस्तूरबा विद्यालय में चलाया गया था। और सबसे अंतिम और प्रमुख सुर्खियों में रहने वाली न्यूज़ ये है यूपी की कि अभी भी चर्चा का जो विषय बना हुआ है, उत्तर प्रदेश में 3 राज्य विश्वविद्यालयों की स्थापना की मंजूरी दे दी गई है। उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय अधिनियम 1973 में जो पारित हुआ था उसमें संशोधन करते हुए 3 जिले आपके गोंडा, मिर्ज़ापुर, मुरादाबाद, इन 3 जिलों में राज्य विश्वविद्यालय स्थापित करने का घोषणा कर दिया गया है, इसको मंजूरी मिल गई है। गोंडा में आपके माँ पाटेश्वरी देवी राज्य विश्वविद्यालय बनने का निर्णय लिया है। मिर्जापुर में माँ विंध्यवासिनी राज्य विश्वविद्यालय, मुरादाबाद में उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय नाम से ये तीनों विद्यालय आपके स्थापित किए जाएंगे। वर्तमान में चौंतीस राज्य विश्वविद्यालय आपके उत्तर प्रदेश में मौजूद हैं। बच्चों, ये हमारी आज की मेहनत रही जो हमने आपके लिए तैयार किया था पीडीएफ। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके इसको आप बाकायदा पढ़ सकते हैं। वीडियो से अगर आपको थोड़ा सा भी लाभ हुआ हो तो इसको वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और भी बच्चों तक इसको शेयर कीजिए ताकि इसका लाभ सभी को मिल सके। ओके बच्चों, धन्यवाद। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और अपने माता-पिता के सपनों को पूरा करिए।